बड़ी खबर आपको बता दे रामपुर से इस वक्त की बड़ी खबर सपानेता आजम खा दोश मुक्त हो गए है अचार सहेता उलंगन से जुड़े मामले में आज सुनवाई हुई ज़रान अधालत ने फैसला सुनाते हुए सपानेता आजम खा को दोश मुक्त कर दिया है MPM LA कोर्ट ने आजम खा को बरी कर दिया है लोक प्रति में धी अधिनियम के तहट मुकद्मा दर्ज हुआ था अचार सहेता उलंगन से जुड़ाये पुरा मामला 2019 लोकसभा चुनाव में समाजबाती पार्टी के प्रत्याशी थे आजम खा जिस दौरान वो मतदान के इंद्र में अपनी गाड़ी लेकर चले गए थे जबरन गाड़ी ले जाने का आरोप था जुसके बाद इस मामले को लेकर MP MLA कोट ने आज सपानेता आजम खा को बड़ी राहत देते हुए अचार सहेता उलंगन के मामले में दोश्मुक्त कर दिया है हाला कि अन्य मामलों में फिलहाल जेल में ही बंद रहेंगे आजम खा तो ये बड़ी खबर आपको बता दे आजम खा को दोश्मुक्त कर दिया है 2019 से जुड़ा ये पूरा मामला जिसमें समाजवादी पार्ची के प्रत्याशी थे आजम खा और मतदान केंद्र में जबरन गाड़ी ले जाने का आरोप उन पर लगा था जिसके बाद अचार सहेता उलंगन का मामला उन पर दर्ज हु आज रामपूर की MP MLA कोट ने सुनवाई पूरी करते हुए उनको दोश्मुक्त कर दिया है जादा घ्रानकारी के लिए सीधा रुख कर लेते है समाधाता सुरेश दिबाकर का सुरेश क्योंकि 2019 से जुड़ाये पूरा मामला अचार सहेता उलंगन का जिसमें रामपूर की MP MLA कोट ने आजम खां को दोश्मुक्त कर दिया है कितना बड़ी राहती आजम खां के लिए आजम खां के लिए आजका दिन राहत भरा दिन तो रहा लेकिन आजम खां की मुस्किले जो है वो समझीर बड़ी हुश चल रही है आजम खां को 2019 के लोक्तबा तुनाथ के दोरान जो अचार तहिता का उलंगन किया था आजम खां के लिए लेकिन पिलाल आजम खां सीतापूर की जेल में ही बंद है बरहाल तत्तालीन जो स्टीन ते और रेटर्निंग ऑफिसर की तरफ से अचार तहिता उलंगन का मामला अस्पाना घंच में दर्ट कराए गया था आजम खां पर आरोब था कि रजा डिकरी कॉलीज में जो पोलिंग स्टेशन था वहाँ पर अपनी गाड़ी ले गएते और गाड़ी ले जाने के बाद उसका एक दाइरा होता है तो सो मिटर तक कोई भी बहान अंदर नहीं जा सकता है जो पोलिंग स्टेशन होता है उसकी डाइरे को आजम खां पोलिंग स्टेशन था अंदर अपनी गाड़ी ले गएते और उसके बाद में अचार तहिता उलगन का जो मामला था तकालिन स्टीम और रेटनियू को अफिसर के द्वारा ये मुकदमा आजम खां पे किलाप दश कराये गये था अजो सारे दभूत से वो दभूतों के बाद मामला MPLA कोट और MPLA कोट और MPLA कोट में के पाद आज MPLA कोट ने आजम खां को राहत दी है और आजम को दोशमुक्त कर दिया है सुरेश जुससरा से इस मामले में जो के अचार, सहिता उलंगन से जुड़ा मामला था इसमें हाला कि रामपुर की MPML कोट ने दोश्मुक्त कर दिया है लेकिन फिलहार जेल में ही रहेंगे सजा काट रहे हैं वहीं दूसरी तरफ जो दूसरा पक्ष है क्या यहां पर हाइर कोट की अपील कर सकता है हाइर कोट की तरफ जा सकता है देकि दूसरा फक्ष तो इसमें जो तथकालीन S.P.M. थे रिटर्निंग ओफिसर और तथकालीन S.P.M. की तरफ से या आजम खान के विरुद थाना गंज में मुकद्मा पंजीकरत कायार कराया गया था परहल अब रिटर्निंग ओफिसर की तरफ से या मुकद्मा तो दर्फ कर लिया गया था लेकिन आज उसी मुकद्मे को रामपूर के M.P.M. पोर्ट के दौरा आजम खान को राहत मिली है आजम खान के लिए आज का दिन बेहद खुर्तियों भरा दिन रहा बरहाल आजम खान तो सीतापूर की जेल में है लेकिन आजम खान को कहीं न कहीं आज M.P.M. पोर्ट के दौरा रामपूर के ये राहत बरिस्तास लिलू को बिली है 2019 के आजार सहिता उलंगन से जुड़े मामले में रामपूर की M.P.M.L. कोर्ट ने आजम खान को तिलहाल दोशमुक्त कर दिया हाला कि सीतापूर की जेल में ही है अभी बाकी जो है सजा काट रहे है सुरेश बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए